नमस्कार, ABSTARNEWS देख रहे हैं आप, मैं हूं आपके साथ विपुल पांडे। लंबे टकराव के बाद आखिरकार योगी सरकार ने राहुल और प्रियंका गांधी समेत पांच कांग्रेस नेताओं को लखीमपुर खीरी जाने की इजाजत दे दी है। कांग्रेस नेता लखीमपुर खीरी हिंसा के पीड़ित दो परिवारों से मिल सकेंगे। राहुल और प्रियंका के साथ भूपेश बघेल, चरणजीत सिंह चन्नी और एक अन्य नेता लखीमपुर खीरी जाएंगे। इसी के साथ प्रियंका गांधी को हिरासत से रिहा कर दिया गया है। योगी सरकार ने सभी दलों के पांच-पांच सदस्यों को लखीमपुर खीरी जाने की अनुमति दी है। ADG law and order Prashant Kumar ने बताया कि राज्य सरकार ने अब पांच के समूहों में लोगों को लखीमपुर खीरी जाने की अनुमति दी है। जो कोई भी वहां जाना चाहता है वो अब जा सकता है। राज्य सरकार ने कानून और व्यवस्था बनाए रखने के लिए प्रतिबंध लगाए थे, न कि किसी मूवमेंट को प्रतिबंधित करने के लिए। यूपी सरकार के गृह विभाग की ओर से जारी सूचना के अनुसार राज्य सरकार ने राहुल गांधी, प्रियंका गांधी और तीन अन्य कांग्रेस नेताओं को लखीमपुर खीरी जाने की अनुमति दी। राहुल गांधी लखनऊ से लखीमपुर खीरी के लिए रवाना हो गए हैं। प्रियंका को भी हिरासत से रिहा कर दिया गया है। राहुल के साथ वह भी खीरी जाएंगी। उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में केंद्रीय मंत्री की गाड़ी से कुचलकर मारे गए किसानों के परिवारों के लिए पंजाब और छत्तीसगढ़ की कांग्रेस सरकार ने भी आर्थिक मदद का ऐलान किया है। पंजाब के मुख्यमंत्री चरणजीत सिंह चन्नी और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल ने किसानों के साथ एकजुटता जाहिर करते हुए कहा कि मृतकों के परिवारों को 50-50 लाख रुपए देने का ऐलान किया है। उन्होंने घटना की कवरेज के दौरान मारे गए पत्रकार के परिवार को भी 50-50 लाख रुपए के देने की बात कही है। दोनों राज्य में बता दें कि मारे गए किसानों और पत्रकारों के परिवार को कुल एक करोड़ रुपए की सहायता देंगे। योगी सरकार पहले ही बता दें कि सैंतालीस सैंतालीस लाख रुपए और सरकारी नौकरी देने का ऐलान कर चुकी है। कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी के साथ लखीमपुर खीरी में पीड़ित परिवारों से मिलने के लिए लखनऊ में लैंड करने के बाद चरणजीत सिंह चन्नी ने कहा कि हम मारे गए परिवार, जो किसानों के परिवार हैं, उनके साथ हैं। पंजाब सरकार की ओर से मैं पत्रकार सहित मारे गए लोगों के परिवारों को 50-50 लाख रुपए देने का ऐलान करता हूं। चन्नी के साथ बता दें कि खड़े छत्तीसगढ़ के सीएम भूपेश बघेल ने भी किसानों के लिए आर्थिक मदद का ऐलान किया। उन्होंने कहा कि छत्तीसगढ़ सरकार की ओर से मैं हिंसा में मारे गए किसानों और पत्रकार के परिवारों को 50-50 लाख रुपए देने का ऐलान करता हूं।
टीएमसी कांग्रेस के महासचिव अभिषेक बनर्जी की पत्नी रुजीरा बनर्जी ने दिल्ली हाईकोर्ट में कोयला तस्करी के एक मामले में उस आदेश को चुनौती दे दी है, जिसमें उन्हें 12 अक्टूबर को पेश होने का निर्देश दिया गया था। न्यायमूर्ति योगेश खन्ना के समक्ष मामले की सुनवाई बुधवार को सूचीबद्ध की गई। यह सुनवाई 8 अक्टूबर तक के लिए इसलिए स्थगित कर दी गई क्योंकि संबंधित पीठ बुधवार को इकट्ठा नहीं हुई थी। संबंधित पीठ इस मामले में प्रवर्तन निदेशालय द्वारा दंपत्ति को कई समन को चुनौती देने वाली याचिका की भी जांच कर रही है। याचिका में पटियाला हाउस जिला न्यायालय के मुख्य मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट द्वारा 18 सितंबर और 30 सितंबर के आदेश को रद्द करने की मांग की गई है। कोर्ट ने अभिषेक बनर्जी की पत्नी और की व्यक्तिगत उपस्थिति के लिए समन जारी किया है। बता दें कि याचिका में कहा गया है कि उस, उनके खिलाफ ईडी की शिकायत झूठी, दुर्भावनापूर्ण और परेशान करने वाली होने के कारण अलग रखी जानी चाहिए। का अवलोकन करने से पता चला है कि ईडी द्वारा लगाए गए आरोप प्रतिशोध की भावना से प्रेरित है, इसलिए इसे खारिज किया जाना चाहिए। कांग्रेस दादी की तरह ही मजबूत नेता हैं और उनमें वैसे ही तेवर देखने को मिलते हैं। जी हाँ, शिवसेना ने उत्तर प्रदेश के लखीमपुर खीरी में हुए बवाल को लेकर योगी सरकार की आलोचना करते हुए यह बात कही है। सामना में लिखे संपादकीय में शिवसेना ने योगी सरकार पर तंज कसते हुए कहा कि क्या उत्तर प्रदेश पाकिस्तान में है? पंजाब के सीएम चरणजीत सिंह चन्नी और छत्तीसगढ़ के मुख्यमंत्री भूपेश बघेल को एंट्री न दिए जाने को लेकर सवाल उठाते हुए शिवसेना ने यह बात कही थी। शिवसेना ने कहा कि प्रियंका गांधी कांग्रेस की महासचिव हैं, उन पर राजनीतिक हमले किया जा सकता है, लेकिन वह इंदिरा गांधी जैसी महान नेता की पोती भी हैं। इंदिरा ने देश के लिए बलिदान और पाकिस्तान को दो टुकड़ों में बांटने का काम किया था। शिवसेना ने कहा कि प्रियंका गांधी को अवैध रूप से हिरासत में भेजने वाले लोगों को यह बात जान लेनी चाहिए। हालांकि इस बीच यूपी पुलिस ने प्रियंका गांधी को रिहा कर दिया है। यही नहीं, उन्हें राहुल गांधी के साथ लखीमपुर खीरी जाकर पीड़ित किसानों से मुलाकात की भी परमिशन दी है। शिवसेना ने कहा कि प्रियंका गांधी का यही अपराध था कि उन्होंने यूपी सरकार से सवाल पूछ लिए थे, इसी के चलते उन्हें गिरफ्तार कर लिया गया। प्रियंका गांधी की तुलना उनकी दादी से करते हुए शिवसेना ने कहा कि वह तेज तर्राक और फाइटर नेता है। शिवसेना ने कहा कि इंदिरा गांधी के तेवर अपनी दादी इंदिरा गांधी की तरह ही हैं। इससे पहले मंगलवार को प्रियंका गांधी ने खुद को अवैध तौर पर गिरफ्तार करने और सीतापुर में पीएससी के गेस्ट हाउस में रखे जाने का आरोप लगाया था। प्रियंका गांधी ने कहा था कि मुझे गिरफ्तार किया गया है और इस बारे में कोई एफआईआर या नोटिस भी नहीं दिखाया गया। यही नहीं, उन्हें उनके वकील से भी मिलने की परमिशन नहीं दी गई। बता दें कि यूपी पुलिस ने प्रियंका गांधी समेत 11 लोगों के खिलाफ कई मामलों में केस दर्ज करते हुए गिरफ्तार कर लिया था।
अगली खबर की ओर, पिछले दिनों चीन में बिजली संकट की वजह से दुनिया भर के अखबारों में उसकी खबरें छपी थी। चीन में थर्मल पावर प्लांट में कोयले की किल्लत की वजह से बिजली की आपूर्ति प्रभावित हुई थी और लोगों के घरों में भी बिजली काट दी गई थी। कुछ इसी तरह का संकट अब भारत में देखने को मिल सकता है। दुनिया की सबसे तेजी से बढ़ती इकोनॉमिक में पावर प्लांट को कोयले की आपूर्ति की स्थिति बदहाल हो चुकी है। कोयले से बिजली बनाने वाली पावर प्लांट के पास औसतन चार दिन का स्टॉक बचा हुआ है। पिछले कई सालों में सबसे खराब आंकड़ा है। अगर बात अगस्त की करें तो उसमें पावर प्लांट के पास औसतन तेरह दिन का कोयला बचा हुआ था। देश में थर्मल पावर प्लांट के आधे से ज्यादा ने बिजली संकट की चेतावनी दे दी है। इस वक्त की खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की तमाम खबरों के लिए देखते रहिए ABSTARNEWS। दीजिए इजाजत, नमस्कार।